बेवर्ली हिल्स में ठंडी रोशन सुबह दुरांग विलास के शीशे की तरह चमकती इमारत को और दिलकश दिखा रही थी। पोर्च में खड़ी अनिल की गाड़ी कुछ देर पहले ही पोर्च में दाखिल हुई थी। नाइट कोन में मलबूस दुरान सिगरेट को लबों में दबाए आउटडोर के शीशे की दीवार के पार देख रहा था, जबकि उसके बिल्कुल पीछे परेशान हाल खड़ा अनिल पैंट की जेबों में हाथ डाले और पेशानी पर बल डाले मुसलसल बोल रहा था। वो दुरान से सारी बाबत सुनने के बाद अब उसे सब बता चुका था कि वो जैसिका पर उसकी तमाम हकीकत खोल चुका है।
वो मेरे लिए जो जज्बात ज़ाहिर कर रही थी, मैं घबरा गया था। मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था, जैसे कि मैं उसे धोखा दे रहा हूँ।
अनिल ने पैंट की जेब से हाथ निकाले और खामोश खड़े दुरान की पुश्त को घूरा। दुरान की ये मुसलसल खामोशी उसकी परेशानी को दुगना कर रही थी। उससे पहली दफ़ा दुरान से बिना पूछे कोई ऐसा कदम उठाया था और अब वो उसके रद्द अमल का मुंतज़िर था, जो उसके ख्याल के मुताबिक यकीनन अच्छा नहीं हो सकता था।
तुम्हें बार बार फ़ोन करता रहा, इतने मैसेजेस किए, कोई रिप्लाई नहीं आया तुम्हारा।
चंद सेकंड्स के तवक्कुफ़ के बाद उससे फिर से बात का सिलसिला जुड़ा, मगर वहाँ तो जनाब सपाट चेहरे के साथ स्विमिंग पूल को घूरते हुए बस सिगरेट के कश लगाने में मसरूफ़ थे। अब की बार अनिल ने पेशानी के बल मज़ीद गहरे किए और आवाज़ को और ऊँचा किया।
तुम मुझे साथ नहीं लेकर गए, बिना बताए चले गए। ठीक है, मैंने ये सब बर्दाश्त किया, लेकिन कम अज़ कम मुझे एक कॉल या एक मैसेज तो भेज सकते थे ना।
अनिल के गुस्से से कहने पर दुरान एक आबरू चढ़ाए हैरत से पलटा।
ओह, तुम क्यों भेजते भाई? मैं होता कौन हूँ तुम्हारा?
दुरान के पलटने पर अनिल ने जबड़े भींचे ज़्यादा सख्ती दिखाई तो दुरान ने आंखें यूं चुंदी की जैसे उसके इस तासुर पर बहुत हैरत हो रही हो।
मैं ही पागल हूँ जो साए की तरह तुम्हारे साथ जुड़ा रहता हूँ। मुझे पता चल गया है, तुम्हें अब इस साए की कोई ज़रूरत नहीं रही। माना जवेरिया से तुम्हें मोहब्बत हो गई थी, लेकिन मैं भी तो उसे भाभी समझता था।
अनिल के हफ़ी वाले शिकू पर वो बेसाख्ता मुस्कुराया और फिर उसके फूले मुंह पर दांत खोले हंस दिया। उसके यूं हंसने पर अनिल हैरान तो बहुत हुआ, मगर हैरत को छुपाकर उसे घूर कर देखा।
हंस क्यों रहे हो?
गुस्से से पूछा, लेकिन वहाँ दुरान के हंसने में इतना इजाफा हो चुका था कि उसके कंधे धीरे धीरे हिलने लगे थे। यूँ खुलकर हंसते हुए वो कितना मुख्तलिफ लग रहा था। वो कभी यूं नहीं हंसता था। अनिल ने बामुश्किल अपने गुस्से को बरकरार रखा।
ये हंसने की बात है क्या? तुम्हें क्या लग रहा है मैं मजाक कर रहा हूँ तुमसे? नहीं, तुम टांग ऊपर रख रहे हो।
दुरान ने बामुश्किल हंसी को दबाते हुए जवाब दिया। अनिल ने हैरत से भनवें इकट्ठी की।
टांग ऊपर मतलब? मेरे पीछे जैसिका को सब बताने की जो गलती तुमसे सरजंद हुई है, इससे पहले मैं उस पर गुस्सा करूं, तुम अपना गुस्सा दिखा रहे हो। इसको कहते हैं टांग ऊपर रखना।
दुरान अब मुस्कुराहट दबा रहा था। अनिल ने जज्बा सोते हुए चेहरे के तासुरात बदले। वो बात तो सच कर रहा था, लेकिन इस वक्त उससे नाराज़ तो था, इसलिए अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा।
तुम्हें गलत फहमी है कि मैं तुम्हारे गुस्से से डर रहा हूँ। मैं ये सब तुम्हें बताने आया था और बता दिया, और अब तुमसे मिलना चाहती है वो, मिल लेना। हम्म ठीक है।
दुरान ने लब भींच कर मोअद्दबाना हंकारा भरा। अनिल की बात बिल्कुल ठीक थी। जेसिका यूँ जज्बाती तौर पर अनिल से जुड़ जाना वाकई उसके लिए परेशान कुन था, इसलिए उसका किया फैसला उसे किसी हद तक दुरुस्त लगा। अनिल उसे गुस्से से घूरता हुआ पलटा और कदम दरवाजे की जानिब बढ़ाए।
कहाँ?
दुरान की अक़ब से आती आवाज़ पर वो रुका मगर पलटा नहीं।
फ्लैट जा रहा हूँ, तबीयत बोझल है, आराम करूँगा कुछ देर।
बेमुर्रवत और गुस्से में भरा लहजा था, लेकिन ये भी सच था जेसिका के उससे नाराज़ होकर चले जाने के बाद से उसे एक पल का चैन नहीं था। अजीब बेकली थी जो समझ से बाहर थी। बार बार फ़ोन उठाकर देखता कि शायद उसका कोई मैसेज आया हो, लेकिन वो तो जैसे बिल्कुल खामोश हो गई थी।
नाराज़ हो?
दुरान उससे सवाल कर रहा था, लेकिन वो इस वक्त उसका सामना नहीं कर सकता था।
बहुत।
अनिल संजीदगी से जवाब देता तेज़ तेज़ कदम उठाकर बाहर निकला तो अब की बार दुरान वाकई हैरान हुआ। अनिल का ये अजीब सा रवैया उससे नाराज़गी का सबब तो हरगिज़ नहीं था। उसकी छठी हिस्स उसे सब समझा रही थी।
कम अज़ कम तुम या दुरान कोई तो हमसे बात करता।
असफंद मलिक के चेहरे का रंग सर्द हो रहा था। दुरांग विलास के लॉन्च में इस वक्त असफंद के अलावा तीन और नफूस उसके सामने खड़े थे। बेहाल रोती हुई रूबी मलिक, परेशान हाल सबरीना और संजीदगी का पैकर बना दुरान। अब की बार हार्वी और ब्रूस से सबरीना की बजाय फ़ोन असफंद मलिक को किया था और फ़ोन आते ही उन्होंने सबरीना और दुरान को बुला लिया था, जो उनसे ये बात ही छुपाए हुए थे कि बुरहान ने जवेरिया को अगवा करवाने के लिए हार्वी और ब्रूस जैसे ख़तरनाक लोगों का साथ दिया था और अब उनके चंगुल में फंसा हुआ है, जिसे हर सूरत में सिर्फ दुरान ही बचा सकता था। ताया अब्बू, मैं कैसे कर सकती थी बात आपसे? बुरहान ने मुझे मना।
बुरहान, बुरहान, वो तो बेवकूफ़ है अपनी माँ की तरह, इसीलिए आज ये सब भुगत रहा है।
असफंद का जहाँ परेशानी से बुरा हाल था, वहाँ बुरहान की दुरान के लिए नफ़रत पर शिकवा था। वो कितना समझाता था बुरहान और रूबी को कि वो दुरान से नफ़रत को ख़त्म कर दे, लेकिन नहीं। और आज बुरहान खुद ही उसी नफ़रत की वजह से अपने बिछाए जाल का शिकार हो गया था। असफंद की इस बात पर टसवे बहाती रूबी आंसू से तर चेहरा ऊपर उठाया। वो तो उस दिन से रो रो कर परेशान थी और आज एक नया इंकशाफ हो गया था कि बुरहान ने सब दुरान से नफ़रत के बायस और लालच में आकर किया था।
अस्वी, आप कैसे बाप हैं? मेरा इकलौता बेटा ज़िंदगी और मौत में लटक रहा है, लेकिन आपको तो बस अब भी मुझे ताने देने की पड़ी है।
वो पूरी तरह हिचकियों में रो रही थी। दुरान ने बेतासुर निगाहें असफंद की तरफ उठाई।
परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं होगा उसे।
दुरान की बात पर रूबी ने चौंक कर दुरान की तरफ देखा। ये वही दुरान था जिसके लिए उसके बेटे ने इतनी घटिया चाल चली थी। दुरान ने एक निगाह तीनों पर डाली और फिर वापसी के लिए कदम बढ़ाए। दुरान, रूबी की आवाज़ पर वो रुका। वो आहिस्ते से चलती हुई दुरान के सामने आई। निगाहों में नदामत थी। बेटी की मोहब्बत ऐसी ही होती है, जानलेवा। लेकिन आज दुरान के सिवा उसके बेटे को कोई नहीं बचा सकता था। वो चाहता तो कभी भी उसे ना बचाता।
दुरान, मुझे माफ़ कर दो, मेरे बेटे को भी माफ़ कर दो, प्लीज़ उसे बचा लो, मेरे बेटे को वापस ले आओ बेटा।
ज़िंदगी में पहली बार सामने खड़ी ये औरत उससे बेटा कह रही थी। दुरान ने बागौर उसके चेहरे को देखा। माँ, कितना अजीब मगर कितना गहरा रिश्ता होता है ये। रूबी जैसी अकड़ वाली औरत आज उसके सामने गिड़गिड़ा रही थी।
परेशान ना हो, वो कल यहाँ होगा।
दुरान ने तेज़ी से जुमला मुकम्मल किया और फिर रूबी के अतराफ से निकलता आगे बढ़ गया। फायरिंग की आवाज़ और धमाकों की तेज़ आवाज़ उसे कानों के पर्दे फाड़ रही थी। छोटे से इस कमरे में मौजूद पलंग के नीचे दबक कर लेटा वो खौफ और वहशत से थर थर कांप रहा था। सुबह के दस ही बजे थे जब हार्वी और ब्रूस के इस खुफिया अड्डे पर पुलिस का हमला हो गया था। अमेरिका पुलिस ने उस जगह को ट्रेस कर लिया था। हार्वी के आदमी ने सरेंडर करने के बजाय उल्टा मुकाबला शुरू कर दिया था और अब बाहर ताबड़तोड़ चलती गोलियों की वजह से बुरहान की जान हलक में आ चुकी थी। ठंडे पसीने से हथेलियां तर थी, सीने में घुटन बढ़ रही थी, उसकी आंखों से आंसू निकल गए। वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब वो लालच में आ गया था और दुरान के खिलाफ चाल में हार्वी और ब्रूस का साथ दिया। भूख और प्यास और अब ये हमला, उसे अपनी मौत का वक्त करीब नजर आ रहा था। एकदम से उसके कमरे के दरवाजे पर किसी ने ज़ोर से टांग मारी थी और फिर दो तीन धमाकों के बाद दरवाज़ा दीवार से उखड़ कर ज़मीन बोस हुआ। बुरहान ने कांपते हुए आंखें मीच ली।
ए, निकलो बाहर, उठो यहाँ से।
कोई पलंग के नीचे झुका उस पर चीख रहा था। बुरहान ने सहम कर उसकी तरफ देखा। वो अमेरिकन वर्दी में मलबूस पुलिस ऑफिसर था और उस पर बंदूक ताने उसे पलंग के नीचे से बाहर आने को कह रहा था। बुरहान साकिन उसे फटी फटी आंखों से बस देख रहा था। जब उसने गिरबान से घसीट कर उसे बाहर निकाला, बुरहान ने आंखें जोर से मीच ली।
प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मैं इन लोगों के साथ नहीं हूँ, मुझे जाने दो प्लीज़, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मैं इनका साथी नहीं हूँ।
बुरहान आंखें मीच कर ऊंची आवाज़ में रो पड़ा था। वो लगातार अपनी सफाई दे रहा था जब सामने खड़े ऑफिसर की गरजदार आवाज़ गूंजी।
चुप, बिल्कुल चुप।
बुरहान ने एकदम रोना बंद किया।
ये वर्दी पहन लो जल्दी अभी।
पुलिस ऑफिसर की आवाज़ पर उसने हैरत से आंखें खोली। पुलिस ऑफिसर हाथ में एक अदद पुलिस वर्दी थामे खड़ा था।
सोच क्या रहे हो, फ़ौरन पहनो इसे, हमें निकलना है यहाँ से।
पुलिस ऑफिसर की वजाहत पर जैसे वो होश में आया, तेज़ी से उसके हाथ से वर्दी ली और पहन ली। वही पुलिस ऑफिसर उसे लेकर वहाँ से निकला। हार्वी के आदमी अभी भी पुलिस से लड़ रहे थे।
गोलियों की बौछार से निकलकर वो पुलिस ऑफिसर उसे एक कार तक लाया और बैठने को कहा। जैसे ही वो कार में बैठा, कार तेज़ी से वहाँ से निकली और उस जगह से कुछ दूर जाकर सड़क पर खड़ी एक और कार के पास रुकी। उसे कार से निकालकर दूसरी कार में जैसे ही बिठाया, कार की ड्राइविंग नशिस्त पर बैठे दुरान को देखकर वो मुंजमद हुआ। स्याह सूट में मलबूस, स्याह चश्मे आंखों पर सजाए, दुरान पुरवकार अंदाज में उसकी तरफ देख रहा था। बुरहान के हाथ अब भी बेतहाशा कांप रहे थे।
लो, पानी पियो।
दुरान ने पानी की बोतल उसकी तरफ बढ़ाई। दुरान उसकी तरफ पानी की बोतल बढ़ाए हुए था। उस लम्हे उसका दिल किया ज़मीन फटे और उसमें समा जाए।
परेशान ना हो, तुम महफूज हो अब। पानी पियो।
दुरान की आवाज़ पर निगाहें चुराता पानी की तरफ हाथ बढ़ा गया। नदामत से गड़ जाने जैसा मुकाम था। ये वो लम्हा था जब उससे अपनी मौत को अपनी आंखों के सामने देखा और महसूस किया था। उसके लिए तो इस बात पर यकीन करना मुश्किल था कि दुरान उसकी मदद को पहुंच गया था। दुरान अब मसरूफ़ अंदाज में गाड़ी के स्टीयरिंग को घुमा रहा था और कुछ देर में ही गाड़ी शफाफ सड़क पर दौड़ने लगी। वो कुछ कहने की हिम्मत जता रहा था और दुरान ने उसके बाद उससे कोई बात नहीं की थी। सफ़र खामोश और तवील था। गर्दन को झुकाए झुकाए उसके सर में दर्द होने लगा जब एक झटके से उसे सर ऊपर उठाया।
दुरान, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ।
दुरान की जानिब चेहरा मोड़े वो बामुश्किल ही चार लफ्ज़ों का जुमला अदा कर सका। दुरान स्याह चश्मे में आंखें छुपाए ड्राइव करते हुए बस सामने देख रहा था।
मैंने बहुत बुरा किया था। मैं लालच में और तुमसे नफ़रत में इतना अंधा हो गया था कि मुझे इससे बात का एहसास तक ना हुआ कि मैं कितना बुरा करने जा रहा हूँ।
नदामत में डूबा लहजा था जो कार की खामोशी में गूंज रहा था। दुरान अब भी चुप था।
मैं तुम्हारी बराबरी करना चाहता था, तुमसे आगे निकलना चाहता था।
बुरहान गर्दन झुकाए सर को दाएं बाएं जंबिश देते हुए दिलगीर और नादिम लहजे में कह रहा था।
मैं तुम जैसा कभी नहीं हो सकता। ना तुम जैसा हौसला है मुझ में, ना तुम जैसा ज़र्फ। तुमने मुझे बचाकर मेरी गर्दन को नदामत के बोझ से झुका दिया है।
उससे बात करते हुए आहिस्तगी से सर ऊपर उठाया और ताहन्नुज़ खामोशी से ड्राइव करते दुरान की तरफ देखा।
मैं तुम्हारा शुक्रिया, मेरा शुक्रिया अदा करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
दुरान ने सपाट लहजे में उसकी बात काटी तो एकदम से चुप हुआ।
शुक्रिया अदा करना है तो सबरीना का करना। मैंने तुम्हें सिर्फ उसके कहने पर बचाया है और वो जिस शख्स की बेटी है, मैं ताउम्र उसके एहसानात के बोझ तले दबा रहूँगा।
वो अब दम साधे दुरान को सुन रहा था जो उसकी तरफ देखे बिना बात कर रहा था।
शुक्रिया अदा करना है तो उस लड़की का करना जिसके लिए तुमने इतनी बड़ी चाल चली और उसने मुझे कहा कि आप मेरा कोई बदला बुरहान से नहीं लेंगे।
बुरहान ने निगाहें झुका दी। वो जवेरिया की बात कर रहा था। हाँ, वो इस बात पर यकीन कर सकता था। ये बात उस जैसी आला ज़र्फ लड़की ही कर सकती थी।
मैं अपनी बीवी की तरफ आंख उठाकर देखने वाले की आंख नोच लूं, लेकिन जब वो खुद मुझसे वादा ले कि मैं तुम्हें हाथ न लगाऊं तो मैं क्या कर सकता हूँ।
दुरान ने कंधे उचकाए, एक निगाह उस पर डाली और फिर से सड़क की जानिब मोड़ दी।
मेरा तो दिल चाह रहा है कि तुम्हें अभी गाड़ी से उतारूं और सामने सड़क पर खड़ा करूं, तुम पर गाड़ी चढ़ाऊं और कुचलता हुआ ऊपर से गुजर जाऊं।
दुरान ने इतनी संजीदगी से कहा कि वो बेसाख्ता उसकी इतनी वहशियाना सोच पर थूक निकल गया।
लेकिन मजबूर हूँ। एक तरफ याविर चाचू की बेटी के शोहर हो तो दूसरी तरफ मेरी बीवी का मुझसे लिया गया वादा है, इसलिए मुझे अपनी ख्वाहिश का गला घूंटना पड़ रहा है।
वो संजीदगी से अपनी बात को मुकम्मल करने के बाद ड्राइविंग में मसरूफ़ था। बुरहान ने उसके बाद बोलने की हिम्मत नहीं की थी। अमेरिका में बीसवीं सदी का एक और शफ़ाफ़ और रोशन दिन अपने अरूज से ज़वाल की तरफ भाग रहा था। कैलिफोर्निया के एयरपोर्ट में लोगों की गहमा गहमी उरूज पर थी। जहाज़ मुख्तलिफ़ मुल्कों के लिए वक्फे वक्फे से उड़ान भर रहे थे। कुछ लोग आ रहे थे और कुछ जा रहे थे। उन आते जाते लोगों में एक वही थी जो कितने घंटों से इंतज़ार गाह में लगे सोफे पर परेशान हाल बैठी थी। नवीन के साथ शादी करने के बाद आज दूसरा दिन था और उन्हें आज पाकिस्तान के लिए निकलना था। नवीन पाँच माह तक उसके साथ उसके फ्लैट में छुपा रहा था और अब आखिरी दफ़ा कैफ़े में अपने कुछ ज़रूरी कागजात लेने के लिए गया था। कैफ़े में उसके पार्टनर और दोस्त ने उसका बहुत साथ दिया था और अब भी उसके पासपोर्ट से लेकर खुफिया तौर पर उनके पाकिस्तान जाने का सारा इंतज़ाम उसने किया था। उसने आज नवीन के कुछ अहम कागजात देने के लिए उसे बुलवाया था। नवीन ने उसे ताकीद की थी कि वो एयरपोर्ट पर उसका इंतज़ार करेगा। वो कैफ़े से सीधा एयरपोर्ट आएगा और फिर यहाँ से वो लोग पाकिस्तान के लिए निकल जाएंगे। लेकिन वक्त गुजरता जा रहा था और नवीन नहीं आ रहा था। उनकी फ़्लाइट की अनाउंसमेंट भी हो चुकी थी और नवीन की कहीं कोई खबर नहीं थी। वो बेचैनी से बार बार हाथ में बनी घड़ी को देख रही थी और कभी आते जाते लोगों को। उनका जहाज़ उड़ान भर चुका था, लेकिन नवीन का अब तक कहीं कोई पता नहीं था। अब तो यहाँ बैठना बेकार था। वो भी बेचैनी से अपनी जगह से उठी ही थी जब सामने से आते असवंत को देखकर तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ी। असवंत, कहाँ थे तुम और नवीन कहाँ है? फ्लाइट का वक्त गुजर गया है, मैं इतनी परेशान हूँ यहाँ। वो परेशानी में पूछती हुई अचानक खामोश हुई। असवंत का सर चेहरा और नम आंखें उसने अब देखी थी। उसका चेहरा लट्ठे की मानिंद सफ़ेद था और आंखें ना सिर्फ नम थीं बल्कि सुर्ख हो रही थीं।
असफन,
ज़हन एक सेकंड में टनका और उसकी भीगी आवाज़ उभरी। जिस्म के रोंगटे खड़े हो चुके थे और दिल खौफ से धड़कने लगा था।
असफन, नवीन कहाँ है? तुम ऐसे क्यों खड़े हो?
वो बामुश्किल कांपती आवाज़ से सवाल पूछ रही थी। असवंत ने जवाब देने की बजाय सर झुका दिया।
ए, ए, ऐसे क्यों खड़े हो? कुछ बोलो। कैफे में ब्लास्ट हो गया। नवीन भाई, नवीन भाई हमें छोड़कर चले गए।
असवंत बामुश्किल जुमला अदा कर सका जबकि सामने खड़ी किन्स के इर्द गिर्द का मंजर घूम गया। आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। साकिन वजूद धड़ाम से ज़मीन पर गिरा।
किन्स, किन्स।
असफंद घबरा कर घुटनों के बल ज़मीन पर बैठा। किन्स पार्कर फर्श पर बेसुध पड़ी थी। बेवरली हिल्स रात के इस पहर भी रोशनियों से धमक रहा था। उसके फ्लैट के दरवाजे के सामने जैसिका दम साधे खड़ी थी। स्याह टी शर्ट के नीचे लंबी भूरी स्कर्ट पहने, बालों की ऊंची पोनी बनाए, कंधे पर बैग लटकाए और हाथ में स्याह फाइल थामे वो मुज़्तरिब खड़ी थी। वो आज दुरान से मिलने अनिल के फ्लैट पर आई थी। आज शाम बेकरी में ही उसे अनिल का पैगाम मिला था। दुरान ने कहीं बाहर मिलने से इनकार कर दिया था। वो भी उसका और अपना ये रिश्ता दुनिया के सामने नहीं लाना चाहता था। अजीब सा एहसास था जिसमें घिरी वो अभी दरवाजे को ही घूर रही थी जब अचानक दरवाज़ा खुल गया। अनिल सामने खड़ा था। दोनों की निगाहें बेसाख्ता मिली। वो आज तीन हफ्ते बाद उसे देख रही थी। बढ़ी हुई शेव और बिखरे बाल। उसने पहले कभी अनिल को इस हुलिये में नहीं देखा था। वो तो हमेशा नक्सक से तैयार और सूटेड बूटेड रहता था।
अंदर आओ।
अनिल ने आहिस्तगी से कहा और पीछे होते हुए रास्ता दिया। वो कंधे पर बैग की स्ट्रैप दुरुस्त करती हुई आगे बढ़ी और जैसे ही लॉन्च में पहुंची कदम थम गए। दुरान सामने सोफे पर बैठा था। वो पहली दफ़ा उसे यूं टीवी और सिनेमा स्क्रीन की बजाय अपने सामने देख रही थी। सफ़ेद ढीली सी टी शर्ट के नीचे नीली जीन्स पहने वो सुपरस्टार आम से हुलिये में भी बेहद हसीन लग रहा था। वो ना सिर्फ बेहद खूबरू था बल्कि आज तो हर लिहाज से किन्स पार्कर की झलक दे रहा था। वो अक्सर ये सोचती थी और अफसोस करती थी कि उसकी माँ इतनी खूबसूरत है, लेकिन उसके बहुत कम नकूश अपनी माँ से मिलते हैं। आज दुरान को देखकर लगा वो उनके सारे नकूश चुराए हुए था। बड़ी और घनी पलकों वाली लंबी पुरकशिश आंखें, रोबदार नाक, खूबसूरत तराश के होंठ और घने बाल। दुरान उसको देखकर सोफे पर से उठ खड़ा हुआ था। अजीब लम्हा था, एक बहन भाई के मिलन का लम्हा। वो बहन भाई जो एक ही माँ के बातन से पैदा हुए मगर इतने बरसों इस बात से अनजान रहे। वो यूं ही छोटे छोटे कदम उठाती सोफे के पास आई। दुरान ने उससे बैठने का इशारा किया और उसके बैठते ही खुद भी बैठ गया। जैसिका ने हाथ में पकड़ी फाइल को सोफे के सामने रखी मेज़ पर रखा। अगर तज़ब्ज़ुब का शिकार वो थी तो दुरान भी अजीब कश्मकश का शिकार लग रहा था। वो दुरान के बोलने की मुंतज़िर थी और शायद दुरान उसके बोलने का इंतज़ार कर रहा था। वो खामोशी से सर झुकाए, घुटनों पर कोने टिकाए, हाथों के पंजों को आपस में मिलाए सर झुकाए बैठा था। कुछ दूर फासले पर रखे काउच पर अनिल बैठा था। वो भी दोनों की खामोशी को देख रहा था। कुछ कहेंगे नहीं? जैसिका की आवाज़ से खामोशी को ख़त्म किया तो दुरान ने सर ऊपर उठाया।
तुम कुछ कहो।
दुरान ने फ़ौरन ऐसे कहा जैसे उसी के बोलने का मुंतज़िर था। वो उससे तीन साल छोटी थी लेकिन फिर भी एक अजीब झिझक थी।
ये कागजात, ये सब, इन सब की ज़रूरत नहीं थी। क्या आप जानते हैं, आपकी शक्ल मामा से इतनी मिलती है कि जब अनिल ने मुझे सब बताया तो मुझे यकीन करने में एक सेकंड नहीं लगा। मेज़ पर रखी फ़ाइल की तरफ इशारा करती हुई मुबहिम सी मुस्कुराई। ये फ़ाइल दुरान ने ही उसे भिजवाई थी, जिसमें तमाम सबूत मौजूद थे, जिससे ये बात साबित होती थी कि वो किन्स पार्कर का ही बेटा है। बस एतराज़ है तो इस बात का, आप इतने सालों से ये सब छुप कर क्यों कर रहे थे? मुझे पैसों से ज़्यादा आपकी ज़रूरत थी। आखिरी अल्फाज पर जैसिका के लहजे में नमी का अंसर था। दुरान ने उसके मासूम से चेहरे को मोहब्बत और शफ़क़त से देखा। उसकी आंखों में आंसू चमक रहे थे। आपके पास झूठे ही सही, लेकिन बहुत से रिश्ते तो थे। मेरे पास तो कुछ भी नहीं था। मैं बहुत बहुत थक चुकी हूँ। आंसू टूट कर गाल पर गिरा। दुरान ने सबसे लब भींचे, ऐसे जैसे उसका ये आंसू उसके दिल पर गिरा हो। मामा ने आपके बारे में मुझसे कभी कोई बात नहीं की। कभी गुस्सा करती थी, चिल्लाती थी, लेकिन आपके बारे में कभी जिक्र नहीं किया।
मैं याद नहीं हूँगा उनको।
उफ, ये लहजा, दुरान की आवाज़ का भारीपन उसके दिल पर बढ़ते बोझ की अक्कासी कर रहा था। शायद वो भी रो रहा था, लेकिन उसके आंसू अंदर गिर रहे थे, इसीलिए आवाज़ लड़खड़ा रही थी। आप सही कह रहे हैं, उन्हें तो मैं याद नहीं रहती थी जो हरदम उनके साथ थी। एक तल्ख और माजी के तकलीफदेह लम्हों की चुभन लिए मुस्कुराहट ने उसके लबों का घेराव किया। जैसिका ने हाथ की पुश्त से आंसू साफ किए और उन्हें फिर से गोद में धर लिया। मैं अगले हफ्ते उनसे मिलने जा रही हूँ, आप साथ चलेंगे? वो दुरान से सवाल पूछ रही थी। वो खुद तो हर माह बाद या कुछ हफ्तों बाद किन्स को देखने ओल्ड होम ज़रूर जाती थी। किन्स पार्कर की सेहत अब बिल्कुल ठीक थी। उसे अस्पताल से ओल्ड होम में मुंतकिल कर दिया गया था, क्योंकि वो जिस्मानी तौर पर तो अब बहुत बेहतर थी, लेकिन ज़हनी तौर पर ठीक नहीं थी। वो बहुत खामोश रहती थी। वो घंटों एक ही नुक्ते पर निगाहें जमाए रखती थी। दुरान तो जैसे उसके सवाल पर मुजस्सिम हुआ और फिर आहिस्तगी से सर को नफ़ी में जंबिश थी। क्यों? आपको चलना चाहिए।
नहीं, मैं उनसे नहीं मिलना चाहता, और तुम भी कभी उनसे मेरा जिक्र मत करना।
मगर
कभी मत करना।
दो टोक लहजा था। जैसिका ने दुख से उसके चेहरे की तरफ देखा और फिर असबात में सर हिला दिया। खामोशी फिर से वक्त को निकलने लगी। एक, दो, तीन सेकंड।
ये तुम्हारे नए फ्लैट और कार की चाबी।
दुरान ने हाथ बढ़ाकर मेज़ पर रखी दो चाबियां उठाकर उसकी तरफ बढ़ाई। जैसिका ने चौंक कर दुरान की तरफ देखा और फिर सूरत से नफ़ी में सर हिलाया। मुझे नहीं चाहिए।
तुमसे पूछ थोड़ी रहा हूँ कि तुम्हें चाहिए या नहीं। मैं मुसलमान हूँ और हमारे यहाँ शादी से पहले तक बहन की तमाम जिम्मेदारी भाई पर होती है।
दुरान की रोतार लहजे और बात पर वो कुछ भी कहे बिन चाबी थाम गई। उसकी शख्सियत, उसके बात करने का अंदाज़ वो असल ज़िंदगी में भी किसी hero से कम नहीं था।
तुम कल से बेकरी नहीं जाओगी, ये यूनिवर्सिटी का दाखिला फॉर्म है, पढ़ाई शुरू करो अपनी।
दुरान ने अब मेज़ पर से एक फ़ाइल उठाकर उसके सामने रखी। यूनिवर्सिटी ऑफ फाइन आर्ट्स का नाम पढ़ते ही उसने एक झटके से सर उठाकर दुरान की तरफ देखा। आपको कैसे पता कि फाइन आर्ट्स से पढ़ना मेरा ख्वाब है?
मुझे सब पता है, बस अभी सबके सामने ये बात नहीं खोल सकता कि तुम मेरी बहन हो, लेकिन तुम्हारी हर ख्वाहिश का एहतराम करना और ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है।
वो एकदम से सोफे पर खिसकती हुई आगे हुई और दुरान के कंधे पर सर रख दिया। मुझे इन सब चीज़ों से ज़्यादा आपकी ज़रूरत है। वो रो रही थी। दुरान ने आहिस्तगी से उसके सर पर गाल टिकाया।
मैं हमेशा से साथ था और रहूँगा।
वो दुरान की गर्दन के गिर्द बाजू हायल किए किसी छोटी बच्ची की तरह लिपट गई। एक शफ़क़त भरा एहसास था जिससे उसका वजूद हमेशा से नाआशना रहा था। चंद पल यूं ही गुजारने के बाद वो मुस्कुराती हुई सीधी हुई।
शिफ्टिंग कर लेना, अनिल यहीं रहेगा तुम्हारी मदद के लिए। मुझे कल पाकिस्तान जाना है।
दुरान ने उसके गाल पर शफ़क़त से थपकी देते हुए कहा तो उसकी निगाहें बेसाख्ता कुछ दूर बैठे अनिल पर उठी और एकदम से चेहरे के तासुरात बदल गए। हम्म, आप फ़िक्र ना करें, मैं कर लूँगी सब। आपके अनिल की मुझे ज़रूरत नहीं है। खुदरा और सपाट लहजा था। दुरान ने गहरी सांस ली और एक निगाह अनिल पर डाली, जिसके दिल पर जैसिका की ये बात हथौड़े की तरह बरसी थी।
दरअसल ये जो भी करता रहा है मेरे कहने पर करता रहा।
जानती हूँ, लेकिन तब मुझे आपके बारे में कुछ नहीं पता था। अब मैं आपको जानती हूँ तो मुझे आपके पीए की कोई ज़रूरत नहीं है।
ये सिर्फ मेरा पीए नहीं, मेरा वाहिद दोस्त और मेरा सब कुछ है।
अब की बार दुरान मुस्कुराया और लफ्ज़ों पर जोर दिया, क्योंकि अनिल का उतरता चेहरा वो अच्छे से महसूस कर सकता था। खुशी हुई ये जानकर, लेकिन मुझे आपके दोस्त की कोई मदद नहीं चाहिए। उफ, वो तो बहुत संजीदा थी। दुरान ने उसके चेहरे की बढ़ती सख्ती देखकर फ़ौरन हाथ ऊपर उठाया।
ओके ओके, जैसी तुम्हारी मर्जी।
चलें, मुझे अब जाना है, फिर मिलेंगे। उम्मीद करती हूँ अब आपसे मिलने के लिए मुझे आपके पीए से राब्ता नहीं करना होगा। काटदार लहजा था। अनिल का चेहरा मज़ीद उतर गया, जबकि दुरान कनखियों से बारी बारी दोनों की तरफ देखते हुए अपनी जगह से उठा।
नहीं, बिल्कुल नहीं। तुम जब चाहे मुझे कॉल कर सकती हो। और ये क्रेडिट कार्ड रख लो।
दुरान ने जेब में हाथ डाला और एक कार्ड उसकी तरफ बढ़ा दिया। अब की बार जैसिका ने बिला झिझक कार्ड थामा और फिर दुरान से गले मिलकर अनिल की तरफ बिना देखे दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दुरान अब भी जांची निगाहों से अनिल का उतरा चेहरा देख रहा था, जो खामोशी से दोबारा सोफे पर बैठ रहा था। गाड़ी मुतवाज़िन रफ्तार से सड़क पर चल रही थी। ड्राइविंग सीट पर दुरान बैठा था और वो आंखें मूंदे उसके साथ वाली नशिस्त से टेक लगाए हुए थी। गहरे नीले रंग के कमीज शलवार में मलबूस, सर पर नफासत से दुपट्टा जमाए, हल्के से मेकअप से आरास्ता किए नकोश और लबों पर मीठी सी मुस्कान, वो सड़क के पार नीले बादल की तरह कुदरत का हसीन शाहकार लग रही थी। वो कुछ घंटे पहले ही जोवीद और मरियम से मिलने के बाद घर से निकले थे। दुरान ने सरासर झूठ कहा था कि वो उसे ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ देने में कामयाब नहीं हुआ, वो तो उसे ज़िंदगी हर खुशी दे रहा था। दुरान ने पता नहीं क्या जादू चलाया था कि जो जोवीद कल तक उसकी शक्ल देखने का रवादार नहीं था, ये दो दिन एक पाँव पर उसकी और दुरान की खिदमत में लगा रहा था। वो दो दिन दुरान के साथ अपने घर में रहकर आई थी। मरियम, मैरी, सुनैना और जोवीद उसे सब कुछ मिल गया था। जोवीद सुनैना के शोर की वजह से ही एक अच्छी जगह पर मुलाज़मत करने लगा था और साथ अपनी पढ़ाई भी जारी रखे हुए था। जॉन के जाने के बाद से वो काफ़ी जिम्मेदार हो गया था। वो यूं ही आंखें मूंदे पुरसुकून मुस्कुरा रही थी जब दुरान ने ड्राइव करते हुए उसकी तरफ देखा। टी शर्ट और जीन्स पहने और सर पर कैप जमाए वो बहुत हद तक लोगों से अपना हुलिया छुपाने में कामयाब हुआ था। जवेरिया को यूं मुस्कुराता देखकर उससे बेसाख्ता उसकी गोद में धरे हाथ पर अपना हाथ रख दिया। अचानक हाथ पर दुरान के हाथ की गिरफ्त महसूस हुई। उससे चौंक कर आंखें खोली और ख्यालों से बाहर आई। वो एक हाथ से स्टीयरिंग थामे और दूसरे हाथ से उसके हाथ को थामे अपने लबों से लगा चुका था। दुरान के इस अंदाज पर उसकी मुस्कुराहट का साथ गालों की बढ़ती लाली ने दिया तो दिलकशी का समा लगने लगी। अब कहाँ जा रहे हैं हम? खिड़की से बाहर देखते हुए सवाल करती वो निशिस्त से टेक हटाती सीधी हुई। उसे अब महसूस हुआ था कि गाड़ी शहर की हदूद से बाहर निकल चुकी थी और अब जिस सड़क पर रवां दवां थी वो गालिबन मोटरवे था।
लाहौर।
दुरान ने मुख्तसर जवाब दिया। उसके हाथ पर गिरफ्त फिर से मजबूत की और लबों से छोड़ा। लाहौर? लेकिन क्यों? मतलब कोई काम है क्या वहाँ? हैरत से गर्दन मोड़े दुरान की तरफ देखा। वो उसके हाथ को अभी भी थामे हुए था।
किसी से मिलाना है तुम्हें।
किससे?
किसी से मिलाना है और यह दिखाना है कि देखें मैं भी अब ज़िंदगी जीने लगा हूँ और ये है मेरी ज़िंदगी जीने की वजह।
दुरान ने सरशार लहजे में कहा और फिर से उसके हाथों को लबों से लगाया। वो हंसी और हैरत से रुख दुरान की तरफ मोड़ लिया। अच्छा, ऐसा कौन है वहाँ?
मेरे उस्ताद, मेरे मोहसिन, तजवीद उनसे ही सीखी है मैंने।
सच? फिर तो मुझे उनसे मिलकर बहुत खुशी होगी। अब की बार वो हैरत छोड़कर पुरजोश हुई। दुरान उसकी खुशी देखकर हंस दिया।
एक और बात सुनकर बहुत खुशी होगी तुम्हें।
मुस्कुराते हुए एक नज़र उसके चेहरे की तरफ देखकर कहा और निगाहें फिर से सामने जमा दी। जवेरिया अब तजस्सुस से उसकी तरफ देख रही थी।
उनकी इस्लामी कुतुब की शॉप है। घर में भी बहुत ज़्यादा अच्छी किताबों का मजमुआ है। ओह ग्रेट!
वो वाकई बहुत खुश हुई थी। दुरान उसकी खुशी देखकर मुस्कुरा दिया। चंद लम्हे खामोशी के बाद फिर से उसकी आवाज़ उभरी।
तुम्हें पता है उन्होंने मुझे किस वक्त संभाला था? जब मैं ज़िंदगी के सबसे मुश्किल वक्त से गुजर रहा था।
दुरान के लहजे में एकदम से संजीदगी उद आई थी और वो तो जैसे उसके हंसने पर जी उठती थी और उसके उदास होने पर मुरझा जाती थी। दुरान के चेहरे की कर्ब को देखते हुए उसके लबों पर से भी मुस्कान गायब हुई। वो आहिस्ता आहिस्ता उस पर खुल रहा था।
तब मैंने सबरीना की शक्ल में आखिरी रिश्ते को भी खो दिया था। इतनी तकलीफ़ में था कि अगर वो मुझे ना संभालते तो ज़रूर अभी तक भटक रहा होता।
दुरान गहरी सांस लेते हुए चुप हुआ। उसके हाथ को छोड़कर स्टीयरिंग को दोनों हाथों से थामा।
अगर तुमने मुझे ना समझाया होता और यावर चाचू का ख्याल ना होता तो मैं बुरहान को पुलिस के हवाले करता।
वो एकदम से उसके लहजे की बढ़ती सख्ती देखकर परेशान हो गई। फीकी सी मुस्कान लबों पर सजाए गोया हुई। दुरान, ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। आपने बचपन से लेकर अब तक नफ़रतें देखी और हमेशा खुद को नफ़रत में जलाया। कभी उनकी नफ़रत तो कभी उनसे नफ़रत। मैं चाहती हूँ अब आपकी ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ हों। वो दुरान की तरफ देखते हुए नरमी से बोल रही थी, जबकि उसके पीछे जबड़े और चेहरे की सख्ती बता रही थी कि वो बुरहान को दिल से माफ़ नहीं कर सका था। हम जब इख्तियार और ताकत रखने के बावजूद किसी को माफ़ कर देते हैं तो अल्लाह खुश होता है। आप ये क्यों सोच रहे हैं कि आपने उनसे बदला नहीं लिया? आप ये क्यों नहीं सोचते कि बदला लेने की ताकत रखने के बावजूद आपने सब अल्लाह पर छोड़कर अल्लाह को खुश किया? बेशक जज़ा और सज़ा सब अल्लाह देने वाला है। वो मीठे लहजे में उसे समझा रही थी कि दुरान के चेहरे की सख्ती उसकी मिठास भरी बातों से साइल हो रही थी। वो उसका सुकून थी, वो सही कह रही थी। उसे अब उसके संग ज़िंदगी जीनी थी और ज़िंदगी जीने के लिए नफ़रतों को ख़त्म करना पड़ता है और चंद अनचाहे रिश्तों को भी माफ़ करना पड़ता है। दुरान ने फिर से उसके हाथ को थामा, लबों से लगाया और मुस्कुराया।
तुम इतनी अच्छी क्यों हो?